फैक नमर वान, पुरी दुनिया में अमेरिका अकिला ऐसा देश है, किसके 80 देशों में लगबग 750 मिलिटरी बेज है फैक नमर टू, नासा की अर्थ आपजर्वेटरी का अनुमान है कि किसी भी समय कृथवी का लगबग 67% हिस्सा बादल से ड़का हुआ होता है फैक नमर ट्री, दुनिया में अब तक सबसे ज़्यादा जिवित रहने वाले 10 लोगों में से सभी मचलाए है फैक नमर फॉर, दुनिया में फाइनेंस सर्विस ने किसी भी अन्य उद्योक की तुलना में अब तक सबसे अधिक लोगों को करोड़ पती बनाए है फैक नमर फाइव, दुनिया में सबसे ज़्यादा सेलरी पाने वाले विश्व निताओं में सिंगापूर के प्रदान मंत्री ली सियन लूंग है जिनकी वार्षिक सेलरी 22 लाख डॉलर यानि 16 करोड 80 लाख रूपए है अगर भारत के प्रदान मंत्री की बात करे तो उनकी वार्षिक सेलरी 24 लाख रूपए यानि 31,000 लॉलर है फैक नमर 6, वंडे क्रिकेट के एतियास में सबसे ज़दा बार बोल्डाउट सचिन केंडूल कर हुए है सचिन केंडूल कर अंतराश के वंडे मेंच में 68 बार बोल्डाउट हुए है फैक नमर 7, मर्कुरी लोहे की तुलना में बहुत ही गना होता है इसलिए लोहा मर्कुरी में तेरता है इस वीडियो में आप देख सकते है कि मर्कुरी में 300 किलोग्राम का लोहे का निहाई तेरता है जब हम कोई तीखी चीज खाते है तो हमें चीज का स्वाद तिखा लगता है लेकिन तपने की रूप से देखा जाए तो तिखापन एक स्वाद नहीं है क्योंकि यह स्वाद कली का उद्वारा निर्मित नहीं होता तिखापन वास्तव में एक संसनी है जो केवल तंत्री का उद्वारा बेजा गया एक दर्द संकित है हमारे सरीर पर 20-40 लाग तब पसीने की ग्रंथिया होती है जो हमारे सरीर के तापमान को कंट्रोल रखने में मदद करती है हमारे सरीर में से जो पसीना निकलता है उसमें 99 प्रतिशत पानी और थोड़ी मात्रा में नमक और यूरिया होता है दुनिया भर में बिच्छों की अनुमानिक 1500 प्रजातिया है उसमें से केवल 30 प्रजातिया ऐसी है जो इंसानों के लिए घातक मानी चाती है दुनिया का सबसे ज़्यदा इस्तेमाल किया जाने वाला हत्यार है दुनिया का पूरा नाम आटोमेटिक क्लास्निकोव 47 है इस बंदुक को रुसके मिखाईल क्लास्निकोव ने बनाई थी किसे सोवियत ससस्त्र बलो द्वारा 1947 में मंजूरी दे गई थी दुनिया का सबसे महगा आम जापान में पाया जाता है जिसे मिया जाकी आम कहा जाता है इस आम की किम्मत अंकराष्टिय बाजार में लगबग दाइलाख रूपए प्रती किलोग्राम है भारत का रेलवे नेट्वर्क दुनिया का च्वथा सबसे बड़ा रेलवे नेट्वर्क है भारत में रोजाना लगबग 2 करोड से अधिक लोग भारतीय रेलवे के माट्यम से एक जगह से दूसरी जगह यात्रा करते हैं एक बच्चे के सरीर में जन्मा के समय लगबग 300 हड़िया होती है लेकिन जैसे जैसे बच्चे बढ़ते हैं उनकी कुछ हड़िया आपस में जुड़ जाती है और वैस का होने पर 206 हड़िया हो जाती है